हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज मैं आपके साथ डिस्कशन करने वाला हूं निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज का। काफी मुझे कमेंट आ रहे हैं कि निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज पे भी वीडियो बनाई जाए, तो आज मैं आपको एक वीडियो बना के दिखा देता हूं। अगर आप डिमांड करते हैं, अगर आप लोग ट्रेड करते हैं निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज में, तो आप कमेंट कर सकते हैं, हम इसकी वीडियो भी कंटिन्यू कर देंगे। हालांकि काफी टाइम लग जाएगा, तीन वीडियो हो जाएगी, एक बैंक निफ्टी की और एक निफ्टी फिफ्टी की और एक निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज की, तो टाइम काफी लगेगा। तो इसलिए आपके कमेंट के ऊपर डिपेंड है, मैं प्रीफर करूंगा नहीं, पर लेकिन फिर भी आपके कमेंट आते हैं तो मेरी एक जिम्मेदारी बनती है आपके प्रति, तो मैं इससे रिलेटेड भी आपको वीडियो प्रोवाइड करा दूंगा। लेकिन फिर भी मैं आपको एक सजेशन दूंगा, अगर आप निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज में ट्रेड करते हैं तो आप कर सकते हैं, लेकिन ज्यादा बेहतर रहेगा मंडे और ट्यूसडे को। भाई मैं भी पर्सनली कब प्रीफर करता हूं, मंडे और ट्यूसडे। रीजन मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं। भाई जो बैंक निफ्टी की और निफ्टी फिफ्टी की एक्सपायरी होती है वो थर्सडे को होती है। थर्सडे को हमें प्रीमियम सस्ता मिल जाता है और उससे पहले दिन वेनसडे को भी हमें प्रीमियम सस्ता मिल जाता है। लेकिन यहां पे आप देखेंगे, यहां पे जो एक्सपायरी होती है वो ट्यूसडे को होती है, यानी कि मंगलवार वाले दिन होती है। तो आपको यहां पे दो दिन प्रीमियम सस्ता मिल जाएगा, मंडे को भी और ट्यूसडे को भी। तो आप एक काफी अच्छा पैसा बना सकते हैं। तो आप क्या कर सकते हैं, मंडे और ट्यूसडे आप निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज पे नजर रख सकते हैं। अगर आपको अपॉर्चुनिटी दिखाई देती है तो आप इसमें ट्रेडिंग कर सकते हैं। आप कमेंट करके ये भी बता सकते हैं कि ये वीडियो आपको रोज चाहिए या फिर सिर्फ मंडे और ट्यूसडे में, क्योंकि मैं पर्सनली ट्रेडिंग जो निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज में पसंद करता हूं वो मंडे और ट्यूसडे को करता हूं। अगर आपको हर रोज चाहिए तो आप वो भी कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके कमेंट देख के ही डिसाइड करूंगा। बल्कि मैं एक सर्वे भी डाल दूंगा, आप सर्वे भी कर सकते हैं कि आपको इससे रिलेटेड वीडियो चाहिए कि नहीं। फिलहाल हम आज का एनालिसिस कर लेते हैं कि कहां पे हमारे लिए अपॉर्चुनिटी बनेगी। इस सिचुएशन को हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं कि मंडे को आपको निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज में किस तरीके से प्लानिंग करनी चाहिए। हालांकि जो शुरू में ये डिस्कशन हुआ इसमें बहुत ही कम वैल्यू थी, बस इसमें मेन पॉइंट मंडे और ट्यूसडे वाला था। लेकिन फिर भी आप लोगों से जो भी डिस्कशन किया ये पूछना काफी जरूरी था, क्योंकि मैं वीडियो डालनी शुरू कर देता, आप ना देखते तो मेरा भी टाइम जाता। मैं इस टाइम को किसी अदर स्ट्रेटेजी में या बैक टेस्टिंग में या फिर आपके लिए नया कंटेंट बनाने में लगा सकता था या एप्लीकेशन पे लगा सकता था, कुछ भी हो सकता था। तो इसलिए मतलब सोच समझ के कमेंट करना, क्योंकि टाइम मेरा भी जाने वाला है। पर लेकिन ज्यादा कमेंट आए, ज्यादा डिमांड आई तो वीडियो हम कंटिन्यू करेंगे। आइए फिलहाल हम यहाँ पे सिचुएशन समझते हैं। यहाँ पे मैंने दो लाइन ड्रॉ कर रखी है, यही आपके लिए नो ट्रेडिंग जोन भी रहेगा। यहाँ पे मैंने क्या आइडेंटिफाई किया है ये तो पता है आपको, निफ्टी फिफ्टी में हमें साइडवेज मोमेंटम देखने को मिला, बैंक निफ्टी में भी साइडवेज मोमेंटम देखने को मिला और निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज में भी आपको साइडवेज मोमेंटम ही दिखाई दे रहा है।
यहाँ पे देखेंगे आप मार्केट में ऊपर की जो लाइन है ये 18,566 की है, जो कि टेंथ का डे हाई है। निचले वाली लाइन यहाँ पे टेंथ का डे लो है, जो कि है 18,467 की। ये सिचुएशन आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है। इस चीज पे आपको नजर रख के चलना है। तो यहाँ पे हमें Day High Day Low पता चल गया। अब जब तक आपको टेंथ के डे हाई का ब्रेकआउट नहीं मिलता तब तक बाइंग अपॉर्चुनिटीज के बारे में गलती से भी मत सोच लेना, क्योंकि वो एक तरह का ट्रैप क्रिएट रहेगा। एक, लेकिन एक स्कैल्पिंग जरूर मिल सकती है आप, क्योंकि आप देखेंगे क्लोजिंग काफी दूर है डे हाई से, तो अगर यहीं से फ्लैट ओपन होके अगर आपको पॉजिटिव मोमेंटम मिला उस सिचुएशन पे अगर डे क्लोजिंग से मार्केट ऊपर चलता है तो डे हाई तक आपका पहला टारगेट रहेगा स्कैल्पिंग के मामले में। सिचुएशन क्लियर है। अगर इसका आपको ब्रेकआउट मिलता है फिर जो आपका नेक्स्ट टारगेट निकलता है, जो ये फर्स्ट फरवरी को हाई लगा है, ये आपका टारगेट हो जाएगा, यानी कि 18,650 के अराउंड आपका नेक्स्ट टारगेट यहाँ पे बन जाएगा। सिचुएशन क्लियर हुई, समझ में आया मैंने क्या डिस्कस किया। अब देखो अगर फ्लैट ओपन होके नेगेटिव मोमेंटम आया तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है डे क्लोजिंग और डे लो काफी नजदीक है। ध्यान से अगर आप देखेंगे तो हम ये कंडीशन लेके चलेंगे कि डे क्लोज से भी जो टेंथ का डे क्लोज है उससे भी मार्केट निकले, साथ ही साथ हमें टेंथ के डे लो का भी ब्रेकडाउन दे दे, तभी हमारे लिए सेलिंग अपॉर्चुनिटी बनेगी। और सेलिंग अपॉर्चुनिटी में जो टारगेट निकल के आएगा वो ये वाला जोन निकल के आएगा, यानी कि 18,400 वाला जोन। क्यों? क्योंकि इसी जोन में आप देखेंगे एट्थ का भी डे लो इसी जोन में पड़ा है, नाइन्थ का भी डे लो, नाइन्थ में डबल बॉटम भी बना रखा है मार्केट ने। यहाँ पे डबल बॉटम बना के ही आपको ये मोमेंटम दिखाया था। अगर आप डबल बॉटम के बारे में नहीं जानते किस तरीके से एंट्री ली जाती है, कहां पे स्टॉप लॉस लगाना चाहिए, क्या टारगेट होना चाहिए, ये आपको Website पे मिल जाएगा फ्री ऑफ कॉस्ट। Website पे जाइए, वीडियो देखिए और आर्टिकल भी मिल जाएगा, जाइए उसे समझिए, ठीक है। फिलहाल हमें यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि हमारे लिए अगला सपोर्ट कहां पे बनेगा। सिर्फ इसमें यहाँ पे डे लो ही नहीं पड़े। अगर आप देखेंगे, अगर आप इसे थोड़ा सा ड्रॉ करेंगे तो आपको पूरी पिक्चर क्लियर हो जाएगी। फर्स्ट फरवरी को भी मार्केट ने यहीं पे रिजेक्शन दिखाया था। आगे आ जाओ, सिक्स्थ को मार्केट ने यहाँ पे पहले सपोर्ट दिखाया, ब्रेकडाउन देने के बाद यहाँ पे रेजिस्टेंस दिखाया। सेवंथ को भी मार्केट ने यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस दिखाया, फिर मार्केट ने यहाँ पे सपोर्ट लेना शुरू कर दिया। यानी कि हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस था, ब्रेकआउट मिला तो सपोर्ट की तरह आपको एक्ट करता हुआ दिखाई दे रहा है। हायर प्रोबेबिलिटी क्या रहेगी, जितना मजबूत रेजिस्टेंस था उतना ही मजबूत ये आपके लिए सपोर्ट की तरह एक्ट करे, ये इसकी हायर प्रोबेबिलिटी यहाँ पे रहेगी। सिचुएशन क्लियर होगी, पूरी पिक्चर क्लियर होगी, मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं। इस जोन में जाते ही हम अपनी प्रॉफिट बुकिंग करेंगे।
फिर इस पे देखेंगे इस पे मार्केट किस तरीके से रिएक्ट कर रहा है, क्योंकि यहाँ से हमें मार्केट दूसरी अपॉर्चुनिटी भी दे सकता है। दूसरी अपॉर्चुनिटी किस बेस पे देगा? अगर यहाँ पे जाके मार्केट साइडवेज हो जाता है तो हम ट्रेडिंग को अवॉइड कर देंगे, जो प्रॉफिट हाथ लगाया है इसी को प्रॉफिट को बुक करेंगे और मार्केट को छोड़ देंगे, सिर्फ ऑब्जर्व करेंगे। लेकिन अगर यहाँ पे आपको हैमर नजर आ जाए या पिन बार बुलिश कैंडल नजर आ जाए तो यहाँ से बाइंग अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। या फिर मार्केट यहाँ पे कुछ टाइम स्पेंड करके ब्रेकडाउन दे दे तो यहाँ से सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। या फिर मार्केट इसका सीधा अगर ब्रेकडाउन कर रहा है तो आँख बंद करके प्रॉफिट बुक कर लेना, फिर इंतजार करना कि मार्केट वापस आए, रिटेस्ट करे, फिर मोमेंटम दिखाए, तभी अपॉर्चुनिटी बनेगी। लेकिन अगर मार्केट वापस नहीं आता है, सीधा गिरता जाता है, तो चलती ट्रेन से दूर रहना होता है। अब यहाँ पे काफी लोग एक बात कहेंगे कि चलती ट्रेन से मैं हमेशा दूर रहने के लिए क्यों कहता हूं। देखो दोस्तों, चलती ट्रेन अगर किसी के हाथ लग जाती है तो बहुत बेहतरीन अपॉर्चुनिटी मिलती है, लेकिन चलती ट्रेन में भी चढ़ने का एक प्रॉपर टाइमिंग होती है। फॉर एग्जाम्पल, यहाँ पे एग्जाम्पल समझो, यहाँ पे आपको चलती ट्रेन मिली, अगर आप यहाँ पे चढ़ते या फिर यहाँ पे चढ़ते, यहाँ पे चढ़ते, समझ में आता। अगर आप यहाँ पे चढ़ने की कोशिश करेंगे या यहाँ पे चढ़ने की कोशिश करेंगे, हालाँकि मार्केट नीचे गिरा है, लेकिन हर बार ऐसा नहीं होता। यानी कि हम ट्रेन में कब घुस सकते हैं, अगर ये नीचे गिर रहा है तो हम नजदीकी सपोर्ट ढूँढने शुरू कर दे कि भाई एक सपोर्ट यहाँ पे बन रहा है, एक सपोर्ट यहाँ पे बन रहा है, क्योंकि पहले जो रेजिस्टेंस थे वे सपोर्ट की तरह एक्ट करेंगे और उन सपोर्ट पे मार्केट किस तरीके से रिएक्ट कर रहा है, वे एक प्लेटफॉर्म की तरह काम करते हैं, यानी कि वो चलती ट्रेन में आपको घुसने का मौका देते हैं। समझ में आया मैंने आपको ये लॉजिक क्या एक्सप्लेन किया? अगर आप बिना प्लेटफॉर्म के ट्रेन में घुसने की कोशिश करेंगे तो आपको दुर्घटना का सामना करना पड़ सकता है, और वो दुर्घटना क्या है? आपका कैपिटल, आपके कैपिटल का लॉस हो सकता है। सिचुएशन समझ में आई? ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं? देखो, साइकोलॉजिकल अगर आप चीजों को समझने की कोशिश करेंगे, यहाँ पे तो आपको ये मोमेंटम दिखाई दे रहा है, पर लेकिन जब आप एक्चुअल मार्केट में जाते हो ये रियलिटी नहीं होती, रियलिटी इसके जस्ट अपोजिट होती है। ध्यान से देखो, इस ग्रीन कैंडल को देखो, ये आपको कुछ इस तरीके से दिखाई दे रही है, दिखाई दे रही है कि नहीं? ऊपर एक बेहतरीन अपर शैडो दिखाई दे रही है, नीचे आपको एक बेहतरीन लोअर शैडो दिखाई दे रही है। अगर आप यहाँ पे घुसेंगे, जैसे ये ग्रीन कैंडल बननी शुरू हो जाएगी तो आपका जो साइकोलॉजिकल लेवल है वो एकदम से डिस्टर्ब हो जाएगा, क्योंकि आप क्या सोचेंगे कि मार्केट ने ये गैप अप ओपनिंग दी थी, मार्केट ने इसका ब्रेकडाउन दे दिया, गैप को फिल कर दिया, यहाँ पे मार्केट सपोर्ट लेने लग गया और यहाँ से बाउंस कर गया। अगर आप इस सिचुएशन को कंट्रोल नहीं कर पाए तो आप लॉस में पोजीशन बना लेंगे।
लॉस बुक करेंगे, फिर यहाँ से बाइंग पोजीशन बनाने की कोशिश करेंगे, फिर मार्केट ने अपोजिट मोमेंटम दिखा दिया, फिर से लॉस होगा। तो इसका मतलब यहाँ से हम क्या सीखे, जो मैंने अभी समझाया कि एक प्रॉपर प्लेटफॉर्म अगर है तब हम चलती ट्रेन में घुस सकते हैं। और यहाँ पे प्लेटफॉर्म क्या बनेगा, अगर लॉजिक को समझे, हमने देखा मार्केट ने यहाँ पे सपोर्ट ले लिया, भाई गैप को फिल कर दिया, सपोर्ट ले लिया, तो हमारे लिए एक रेंज बन चुकी है कि भाई अगर मार्केट इस रेंज का ऊपर ब्रेकआउट दे दे, यही रेंज हमने क्यों डिसाइड की, क्योंकि यहीं पे आपकी gap down gap up opening हुई थी, यहीं पे मार्केट सपोर्ट लेके बाउंस किया था, तो अगर इसके ऊपर प्राइस सस्टेन कर गया तो हायर प्रोबेबिलिटी रहेगी कि मार्केट ऊपर की तरफ जाए। पहला टारगेट ये, ब्रेकआउट मिल गया, दूसरा टारगेट ये, फिर इसका ब्रेकआउट मिल गया, तीसरा टारगेट ये, इस तरीके से हम जा सकते हैं। दूसरी चीज, अगर मार्केट यहाँ पे सपोर्ट ले रहा है, अगर इसका ब्रेकडाउन दे दे तो हम इस चलती ट्रेन में फिर से घुस सकते हैं। तो यहाँ पे आपको ब्रेकडाउन मिला तो इस चलती ट्रेन में हम फिर से घुस सकते हैं। टारगेट क्या रहेंगे, ये डे लो तक आपका टारगेट रहेगा। तो लॉजिक मैंने आपको समझा दिया कि चलती ट्रेन में भी घुस सकते हैं, लेकिन प्लेटफॉर्म पे। समझ में आया कि नहीं लॉजिक? देखो इसी तरह के मैं आप फ्री ऑफ कॉस्ट आपको इतने बेहतरीन लॉजिक बताता रहता हूं, एक लाइक तो बनता है। लाइक टारगेट मैं रखता हूं 5000 लाइक का मैं लाइक टारगेट रखता हूं। जल्दी से लाइक बटन प्रेस करना शुरू कर दो। तो यहाँ पे हमने सिचुएशन डिस्कस कर ली है, आपको काफी मजा आया होगा। सिचुएशन पूरी समझ में आ गई कि आपको किस तरीके से यहाँ पे रिएक्ट करना है। अब मैं आपको सीधा लेके चलता हूं पिवट पॉइंट की तरफ। यहाँ पे मैं गैप अप और गैप डाउन अभी डिस्कस नहीं कर रहा। क्यों डिस्कस नहीं कर रहा? क्योंकि ये एक रिव्यू वीडियो है आज। अगर आपको कंटेंट पसंद आएगा तो हम गैप अप या गैप डाउन भी इसमें डिस्कस करेंगे निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज में। आज के लिए तो मैं आपको एक रिव्यू वीडियो बना रहा हूं कि आपको इसमें ट्रेड कर, जिससे मुझे आइडिया लग जाएगा कितने लोग इसमें ट्रेड करते हैं कितने नहीं करते हैं, उसी के अकॉर्डिंग हम अपना आगे का डिसीजन लेंगे। अब यहाँ पे देखते हैं अगर निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज में आपको एक पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिला, उस सिचुएशन पे जो हमें पहला रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 18,536 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिलता है जो हमें दूसरा रेजिस्टेंस नजर आ रहा है ये 18,569 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकआउट मिलता है जो हमें तीसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है 18,622 पे आपको यहाँ पे तीसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है। वहीं बात करें अगर निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज में आपको एक नेगेटिव मोमेंटम देखने को मिलता है, इस सिचुएशन पे जो पहला सपोर्ट नजर आ रहा है 18,427 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकडाउन मिलता है जो हमें दूसरा सपोर्ट नजर आ रहा है, दूसरा सपोर्ट बताने से पहले मैं आपको बता दूं आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है, ये जस्ट educational पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपको होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। जो यहाँ पे हमें सेकंड सपोर्ट नजर आ रहा है 18,394 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकडाउन मिलता है जो हमें तीसरा सपोर्ट नजर आ रहा है 18,340 पे हमें यहाँ पे तीसरा सपोर्ट दिखाई दे रहा है। दोस्तों इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आपको एनालिसिस कैसे लग रहे हैं, आपके लिए कितने हेल्पफुल है। नए हो चैनल पे सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कीजिएगा। ठीक है दोस्तों, थैंक यू।